राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप सभी, उमीद है अच्छे होंगे मैं आपकी दोस्त बुहमीका लेकर आई हूँ आपके लिए स्रीमत भागवत गीता सीरीज लास्ट एपिसोड में हमने स्रीमत भागवत महत्मे के वारे में जाना था अब हम स्रू करने जा रहे हैं स्रीमत भागवत महत्मे का पहला अध्याय जिन लोगों को पता नहीं है उनको मैं बता दूं कि मैंने स्रीमत भागवत गीता सीरीज स्टार्ट की है इसमें ब्यास पुत्र सुखदीव जी द्वारा महाराज परिक्षित को सुनाई गई मोक्षदाई पावन कथा है तो दोस्तों आगे हम इस एपिसोड में स्रीमत भागवत महत्मे का पहला अध्याय जानते हैं तो दोस्तों शुरू करते हैं कृष्णम नाराणयम वंदे, कृष्णम वंदे व्रजप्रियम, कृष्णम द्वयपान्यम वंदे, कृष्णम वंदे प्रथा सुतम स्रीमत भागवत महत्मे का पहला अध्याय भक्ती, ज्यान और वेराग्य सच्चिदानन्द रूप भगवान स्री कृष्ण को हम नमस्कार करते हैं जो संपूर्ण विश्क की उत्पत्ती, इस्थिती और विन्नास करने वाले तथा आधी दैविक, आधी भौते वे आध्यात्मिक ताप्तर्यत का हरन करने वाले हैं पौराणिक युग में एक वार सौनकादी 88,000 रिसीवर नैमी शारन्य में एकत्रित हुए वहां स्रीबेद व्यास जी के पौराणिक शिश्य सूत जी प्राजवान थे उन रिश्यों ने सूत जी से प्रार्थना की की वे ऐसी कोई कथा सुनाएं जिसमें लीला में परमेश्वर की भक्ती ज्यान और वैराग्य का समावेस सरवादिक हो इस गोर कर योग में संसारी व्यक्तियों के लिए ज्यान उस राक्षस के समान हो गया है जो क्रोध, मलो, मोहो और काम को ही सदेव बढ़काता है जिसकी वज़े से मनुष्य हर पल, हर गड़ी दुखी रहता है हमारी प्रिती स्री हरी चर्णों में हो रिस्यों की बात सुनकर सूत जी बोले रिसीवर इस कलियोग में काल रूपी सर्प के चंगुल में फसे लोगों के उधार के लिए आपने जो कथा सुनने की इक्षा प्रकट की है वहिस्तूती योग्या है मैं आपको वह कथा सुनाता हूँ जिसे सरी सुखदेव जी ने राजा परिक्षित को सुनाया था उस कथा का नाम स्री मद भागवत कथा है सूत जी ने कथा का सुबारंब करते हुए कहा उन दिनों श्री सुकदेव जी गंगा के किनारे रिशी मुणियों के सामने आध्यात्मिक प्रवचन किया करते थे राजा की प्रार्थना पर उन्होंने उसका म्रत्यू भैदूर करने के लिए यह स्रीमत भागवत कथा सुनाई थी जिस समय श्रीम सुकदेव जी कथा सुनान सुनाएं इस पर स्री सुकदेव जीन देवतां से कहा इस अमरत को पी कर तो लोग देवों की भाति अमर हो जाते हैं यहां अमरत हमारे किसी का काम का नहीं है स्वर्ग में आयू का कुछ पता नहीं चलता वहां व्रह्मा के एक दिन में चौधह इंद्र वदल जाते हैं तु अवागमन से मुक्त हो जाता है महराज परिक्षित की इस कथा को सुनने के एकशुक हैं यह कथा संकादिक रिश्यों ने नारद मुनी को एक सफता के भीतर सुनाने की बिधी बताई थी आप भी यदि सुनने के एकशुक हों तो बिराजें सूत जी की बात सुनकर तो वहाँ बैठ गई पर सौनकादेक रिश्यों ने जिस्री शूत्जी से कहा सूत्जी नारत जी तो दो घड़ी से अधिक कहीं रुकते नहीं फिर वे साथ दिन तक एक स्थान पर कैसे रुके रहें सूत्जी बोले एक समय सनक, सनन्दन, सनातन और संतकुमार नामक चारो रिश्य भाई गूमते हुए बद्री का अश्रम आए वहाँ उन्होंने नारत जी को उदास बैठे देखा तो पूंचा की आज वे किसी मानसिक चिंता में डूबे हुए हैं इस पर नारत जी ने उन चारो रिश्यों को प्रणाम कर अपनी चिंता का कारण बताते हुए कहा कि इस कल्योग में वे चारो और घूम फिरकर आई हैं तो उरों ने देखा कि हर तरफ आपा धापी मची है सत्य का पालन, पवित्र, तपश्या करने वाला ब्रत, दान और दया सभी लोग छोड़ चुके हैं अपने माता पिता का कोई आदर नहीं करता सभी अपने अपने श्वार्त और सांसारिक मुहो माया में उल्जे हुए हैं सभी अपना पेट भढ़ने में लगे हैं सभी पैसों के लालच में कुछ भी करने पर उतारू हो जाते हैं सरवत्र, अधर्म और नीच कर्मों का बोलवाला है यह सब देखते हुए वे जब मत्रा नगरी में यमना किनारे पहुंचे तो वहाँ एक स्त्री को उन्होंने रोते हुए देखा उसके पास दो बूड़े अचेत अवस्था में पड़े थे कोई भी उस इस्त्री की साहता करने नहीं आ रहा था उसे देखकर वह इस्त्री अपना दुख़़ा सुनाने लगी वह कह रही थी कि वह भक्ती है और ये दोनों अचेत पड़े उसके दो बेटे ग्यान और वेराग्या हैं यहां आसपास जो तीन इस्त्रीया बैठी रो रही हैं ये गंगा, यमना और शर्श्रती नदिया हैं जो मेरी साहता के लिए यहां आई है मैंने दर्विड प्रिवेश में जन्म लिया था करनाटक में मैं स्यानी होकर दक्षिन में रही वहां से चलकर मैं गुजरात पहुँची और वहां मैं बूरी हो गई लेकिन जब मैं, जब से मैं वहां ब्रंदावन में आई हूं तब से मैं फिर से जवान हो गई हूं परन्तु मेरे ये दोनों बेटे घ्यान और वेराग्या कलियोक के पापों की अगनी में भशमिभूत होकर अचेत हो गई है इसी से मैं बहुत दुखी हूं मेरे पुत्र तो बूरे हैं और मैं जवान हूं ऐसा देखकर संसारी लोग मेरी हसी उड़ाते हैं नारत जी ने उसे समझाया कि कलियोक की बज़े से तेरे पुत्रों ने अपनी मर्यादा का त्याग कर दिया है भाव वही है कि कलियोक में भक्ती के द्वारा ही परमात्मा का सहाचर्य संभव है ज्यान बैराग्य को कोई नहीं पूंचता राजा परिक्षित ने भी दया करके कलियोक को छोड़ दिया था इसी का पैणाम उन्हें भोगतना पड़ रहा है दूसरे लोगों को भी धर्म कर्म छोड़ देने के कारण दुख उठाना पड़ रहा है केवल भजन कीरतन के द्वारा ही नारायन को प्रिशन किया जा सकता है कलियोक का यही धर्म है इस यूग में तो ब्राहमर्दान के लेकर भी प्राश्चित नहीं कराता सभी के मन में क्रोध, लोग, काम और एहंकार भरा रहता है नारत जी की बात सुनकर भक्ती ने कहा रिशिवर आप धन्य हैं, मुझे बड़े भाग्य से आपके दर्सन हुए हैं आप सभी का दुख हरने वाले हैं आप कोई ऐसा उपाय वताएं कि मेरे ये दोनों पुत्र ज्यान और वेराग्य फिर से यूवा हो जाएं इससे मेरा दुख छूट जाएगा और फिर मुझे भी फिर से जीवनदान मिल जाएगा मैं आपको बार बार नमन करती हूँ किर्प्या मेरा दुख और कलेस दूर कीजिए धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए इतना ही मिलते हैं दूसरे अध्याय में तब तक के लिए जैसी किसना